नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम नरेंद्र कुमार यादव। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, आपको मैं आज खीरे की बीज के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ किसान भाइयों, क्योंकि अब समय आ रहा है और खीरे की बुआई प्रारंभ हो गई है। किसान भाइयों, खीरे की गुणवत्ता, उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, बीज दर, कितनी दूरी पर बोया जाए और तमाम जानकारियाँ इसके संबंधित मैं देना चाहता हूँ, क्योंकि किसी फसल की किसान भाइयों बीज ही उसकी नींव होती है। किसान भाइयों, सर्वप्रथम हम खीरे के बीज की गुणवत्ता के बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि किस कंपनी का बीज आप लाकर अपने खेत में बुआई करें, कितनी मात्रा में करें। किसान भाइयों, सर्वप्रथम मैं आपको बताना चाहता हूँ Sunrising Seeds Farm Private Limited company का, जो कि रूपाली के नाम से hybrid खीरा आता है, सर्वोत्तम उत्तम क्वालिटी का, उत्तम गुणवत्ता वाला, रोग प्रतिरोधक क्षमता और इसके फल हमेशा हरे रहते हैं। इसमें किसी प्रकार की रोग बीमारी का लगने का बहुत कम चांस होता है। किसान भाइयों, Sunrising Seeds Farm Private Limited company का hybrid Rupali के नाम से खीरा आता है। किसान भाइयों, इसकी जो बीज दर मात्रा है किसान भाइयों, ये आपको 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम प्रति एकड़ और इसकी बीज से बीज की दूरी 18 से 20 सेंटीमीटर पर बुआई करनी चाहिए। किसान भाइयों, खीरा की फसल के लिए सबसे आवश्यक होता है कि उसमें कितने दिन में फूल फलाएंगे, फल का आकार कैसा होगा, फल का वज़न कितना होगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता कितनी होती है, इन सभी तमाम जानकारियों को मैं आपको बताना चाहता हूं। किसान भाइयों, सर्वप्रथम मैं आपको सनराइजिंग सीड्स फार्म, जो कि रूपाली के नाम से अपना खीरा देती है मार्केट में, इसके बारे में मैं जानकारी देना चाहता हूं, जो बहुत ही अच्छी उपज और उत्तम गुणवत्ता वाला होता है। किसान भाइयों, इसकी पहली तुड़ाई 38 से 42 दिन में हो जाती है और इसके फल का रंग हरा भरा रहता है हमेशा। फल का वज़न 180 ग्राम से 200 ग्राम तक होता है। ये लंबी दूरी के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसके फल जो है सुरक्षित रहते हैं। इसकी जो है अन्य कंपनियों की अपेक्षा पैदावार ज़्यादा होती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता किसान भाइयों, अन्य जो भी मार्केट में जो भी कंपनियां मार्केट में अपना खीरा दे रही हैं, खीरे का बीज दे रही हैं, उन कंपनियों की अपेक्षा <clears throat> इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होती है। किसान भाइयों, ये खीरे में सबसे बड़ी समस्या खर्रा की होती है, जिसे खैरा या खर्रा आप बोल सकते हैं। खर्रा इसमें बहुत ही कम खर्रा का प्रकोप होता है। किसान भाइयों, हम आपको बताना चाहते हैं, मार्केट में तो वैसे तमाम कंपनियों के बीज आपको उपलब्ध मिलेंगे, लेकिन जो Sunrising Seeds private limited company का खीरा है, जिसका नाम रूपाली है, इसकी गुणवत्ता, उपज, किसान भाइयों, आपने अक्सर देखा होगा कि गर्मियों में जब तापमान बढ़ने लगता है तो हरे जो खीरे निकलते हैं उनका रंग सफ़ेद होने लगता है। किसान भाइयों, यही इसकी गुणवत्ता है कि गर्मियों में जब तापमान बढ़ने लगता है तो इस खीरे का रंग हरा ही रहता है और खाने में स्वादिष्ट होता है। इसका फल जो है वो तकरीबन 18 से 20 इंच का होता है।
सेंटीमीटर।
किसान भाइयों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप जिस भी कंपनी का खीरा लगा रहे हैं उसको आप लगाते रहिए, लेकिन इसके साथ साथ आप Sunrising Seeds private limited company का जो रूपाली के नाम से खीरा आता है, बहुत ही अच्छा, सस्ता, उत्तम गुणवत्ता वाला है। क्योंकि किसान भाइयों, बीज ही किसी भी फसल की नींव होती है। किसान भाइयों, इसके अलावा और भी कई खीरे आपको मार्केट में, बाज़ार में आपके नज़दीकी बीज भंडार की दुकानों पर मिल जाएंगे। जैसे समनीज कंपनी का Malini_kheera है और नोवेल सीड का खीरा आता है। उसके बाद में नामधारी सीड्स का खीरा 404 नंबर आता है। किसान भाइयों, इन सब के साथ साथ जो आपका Sunrising Seeds private limited company का Rupali_kheera है, ये बहुत ही अच्छा, सस्ता और इसकी गुणवत्ता बहुत ही उत्तम है। इसमें रोग बहुत ही कम लगते हैं और आप इसको बड़ी आसानी से यातायात यानी कि आप कहीं भी ले जा सकते हैं, इसके फल ख़राब नहीं होते हैं, जो कि आपको आपके नज़दीकी बीज भंडार की दुकानों पर मिल जाएंगे। किसान भाइयों, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।